वेल्कम तु टेक विजिन शब्सक्राइब तो आर चैनल बाइक विजिश्ट्राइब बटन क्लिक त बेल बटन एंज्जुई देखने ए टेक विजिन अज़ आज का जो टुटोरियल है वह आज हम लोग यह देखने वाले हैं कि विंडोस तैन Microsoft के website से कैसे download करते हैं ठीक है उससे पहले अपने मेरे चैनल को सब्क्राइब नीकिए तो प्लीज सब्क्राइब कर लिजिए और बाइल आइक्न को जरुद दवाईए feature update पाने के लिए सबसे पहले अपको यहां पे browser खोलना में mozilla firebox खोल लेता हूं अब यहां पर आते है address बार में यहां पर windows 10 टाइप करेंगे यहां पर windows 10 टाइप करेंगे windows 10 हम लों को download करना है तो windows 10 टाइप करेंगे यहां पैसा भी टाइप कर सकते थे windows 10 download microsoft खोल गया चलिए मिल गया अब वो heading देखने के लिए आइस से गया तो पहला link मिला download windows 10 microsoft खेंगे उसमें enter किया अब वो यह खुलने देखेंगे, यह लोड हो रहा होगा शायद हो गया होगा खोल गया है पहले टॉप में आउंगा और डाउनर डाउनर से लेता हूं ठीक है यहाँ पर एक तो यहाँ पर information दिया होगा के requirements 5GB RAM ठीक है 16GB hardditch तो दोस्ते यहाँ पर download tools now option आगिया है और यहाँ अब हम लोग करेंगे सीधा इसको download यहाँ परिके tools open होगिया है अब इसको save कर रहते है save file button enter download windows 10 dash control j library 19 per ठीक है tools download हो रहा है 45% 56% 68% 82% 95% 100% दोस्तों यहाँ पर tools डाउनलोड हो चुका है तो चलते है डाउनलोड में तो अब हम लोग download में जाएंगे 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 जहाँ पर डाउनलोड हो है अब तो यह tools डाउनलोड हो है तो अब हम लोग को windows 10 डाउनलोड करना है तो डाउनलोड टूल स्टारी डाउनलोड जाएंगे जहाँ पर डाउनलोड हो है तो यहाँ रन करेंगे रन किये तो देखियों यहाँ पर windows 10 setup है तो यहाँ पर कुछ हो रहा है यहां पर आपको एक्सेप्ट करना है ठीक है यह लाइसेंस वाल है कुछ अब यह कुछ हो रहा है अब यहां पर what do you want to do तो क्या करना चाहते है तो यहां पर दो आप्टेट नहीं करना है हम लोगो 7-10 में नहीं जाना है तो चलो अब यहां पर इसको अंचेक करना है ठीक है यूजर रेकमेंडेज ठीक है तो यहां पर अभी आया है यहां पर लैंविज तो यहां पर इंग्लिश इवेस ठीक है एडिशन क्या है विंडोस 10 अब आर्खिटेक्ट्यर देखिया जो आपका मैं अपरेटिंग सिस्टम हो अना जैसे 32-bit होगा तो 32-bit आएगा अगर आपको मैं 64-bit इस्टॉल होगा तो 64-bit आएगा तो आपको करना क्या है आपको अगर 32-bit डाउनलोड करना है तो यहां से चेंज करना है जैसे अगर आपको बोद डाउनलोड करना है तो बोद ठीक है लेगन मैं यहां पर 32-bit डाउनलोड करूंगा अब यहां पर मैक करेंगे बोद करेंगे ठीक है अब यहां पर ध्यान देने वाला बात है कि अब हम लोग को ISO डाउनलोड करना है तो आइसो फाइल डाउनलोड करना है तो यहां पर विंडोस नाम से होगा सेफ कर देते हैं तो यहां से ऐसे करके आप डाउनलोड कर सकते हैं तो आज के यही रहा विंडोस 10 कैसे डाउनलोड करते है यह हमने सिखा और प्लीस मेरे चैनल को सब्क्राइब कीजिए और बैल आइकोन को जरूर दवाईए उससे क्या होगा कि लेटेस्ट जो वीडियो है वो आपको मिलेगा और आपको कोई वीडियो कोई भी वीडियो जैसे आप चाहते की हम बनाए तो आप कमेंट कीजिए ठीक है की कोई साई वीडियो चाहे वो टेकनोलजी से ही रिलेटेड तो आप कमेंट कीजिए ठीक है